Hello everyone, welcome to Gyanale तो आईए आज हम बात करते हैं Hostel Warden के बारे में जो EMRS से related है हम सब जानते हैं कि 740 EMRS बनाने की बात हुई है जिसमें से कि कुछ EMRS बन चुके है और कुछ बनने वाले है अब इन 740 EMRS जो बन रहे हैं इन सब में Hostel Warden की जरुवत है एक female hostel के लिए और एक male hostel के लिए यानि कि पर या एक EMRS में हमें दो seat चाहिए Hostel Warden की एक girls के लिए, एक female के लिए और एक boys hostel के लिए या males के लिए तो अगर हम इस हिसाब से देखे तो हमें 1480 seats, 1480 vacancies fill करवानी होगी EMRS related hostel warden की जिसमें से की 669 vacancies 2023 में जिन बच्चों ने appear किया है जिन बच्चों ने exam दिया है उन्होंने 669 vacancies के लिए exam दे रखा है तो ये 669 vacancies जो की है 2023 में cover की जा चुकी है हम सब जानते हैं कि Ministry of Tribal Affairs ने ये बताया था कि भाई जो 38,000 plus vacancies है इस सारी vacancies को ये 3 साल में cover करेंगे तो जब हम ये देख रहे हैं कि 1480 vacancy की जरुवत है जिसमें से कि 669 vacancy already cover हो चुकी है 2023 में तो बाकी की जो vacancy रह गई याने 811 vacancy ये आने वाले 2 सालों में cover होगी क्योंकि जैसा मैंने बताया कि Ministry of Tribal Affairs ने बताया है कि भाई तीन साल में vacancy cover हो नहीं है 2023 का exam हो चुका तो 2024 और 2025 में ये 811 vacancies cover हो नहीं है तो जिन लोगों ने exam दे दिया है जिनका निकल चुका है जिनकी जॉइनिंग है उनके लिए तो भाई बहुत बढ़िया लेकिन ये बात भी fact है कि भाई जिन लोगों ने exam दिया है 2023 में उनको prepare करने का time बहुत कम मिला है comparatively जो लोग 2024 में exam देंगे उनके पास time जादा है उनके पास एक golden opportunity है appear करने के लिए उनके पास 2023 का जो paper है वो as base हो सकता है एक standard हो सकता है जिसके हिसाब से उनको अपना preparation करना है तो I think you should go for it and जैसा कि vacancies निकलने की उमीद है तो आप election के बाद ये संभावना लगा सकते है आप election के बाद ये चीज़ calculate कर सकते है कि vacancies निकलेगी election के बाद और आप इसके लिए जो की है पूरी तरह से तयारी कर सकते है For more updates and information like this please do keep on watching ज्यानाले and do like, share and subscribe our channel Thank you